अब तक हमने Mendel के cross पढ़े जिसमें dominance का concept था जिसकी according जब हम दो अलग-अलग character show करने वाले organisms को cross करते हैं तो जो F1 generation मिलती है वो किसी एक parent के character को express करती है और उस character को हम कहते हैं कि ये dominant है और जो दूसरे parent का character होता है जो express नहीं हुआ होता है उसको हम recessive character कह देते हैं उसके बाद हमने पढ़ा incomplete dominance के बारे में जो Mendel के cross से deviation show करता है इसमें जो F1 generation होती है वो दोनों parents के बीच का character show करती है ये दोनों topics हम पढ़ चुके हैं अगर आपने इन पे मेरा वीडियो नहीं देखा है तो उसका link मैं comments में बिन कर दूँँगी मैं आपको recommend करूँगी कि आप जरूर देखें अब वापस आ जाते हैं तो हम पढ़ने जा रहे हैं co dominance तो जैसा आपको इसके नाम से ही समझ में आ रहा है co मतलब एक साथ में यनि जब F1 generation दोनों ही parents के character को लिये हुए हो ना कोई character जादा express हो रहा है ना दूसरा कम हो रहा है बलकि दोनों equally express हो रहे हैं उस condition को हम बोलेंगे co dominance इसका example जो आज के वीडियो में हम discuss करने वाले हैं और जो आपके NCRT में भी दिया हुआ है AB blood group of humans तो बहुत important है बहुत ध्यान से सुनिएगा देखिए आपने humans में अलग-अलग तरह के blood group सुने होंगे A, B, AB, O तो ये कैसे determine होता है इसको determine करने वाली gene को हम बोलते हैं I gene, इस I gene का काम ये है कि ये RBC यानि हमारे red blood cells की plasma membrane के उपर निकरने वाले यानि protrude करने वाले कुछ sugar polymers को synthesize करती है यानि की बनाती है अब इस I gene के तीन अलग-अलग तरह के alleles होते हैं पहला I A, इससे A type का sugar synthesize होता है RBC के surface पे दूसरा allel है IB, जो RBC के surface पे B type का sugar synthesize करता है और तीसरा allel होता है small i, इसको हम IO भी बोलते हैं और इस gene से RBC के surface पे कोई भी sugar synthesize नहीं होता है I A और I B dominant alleles होते हैं और small i या IO gene recessive होता है clear? अगर आपको इतना समझ आ गया है तो आप तो बहुत easy है देखिए ये तो आपको पता है कि हम humans deployed organism होते हैं जिसका मतलब ये है कि किसी भी human में इन तीन alleles में से कोई दो ही alleles present हो सकती हैं अब माल लीजे कि कि किसी के पास एक I A gene है और दूसरी small i है तो obviously I A gene RBC की surface पे A type का sugar form करेगी और small i तो कोई sugar form ही नहीं करती तो उस person का blood group हो जाएगा A ऐसे ही अगर किसी के पास एक IB gene है और small i gene present है तो B type का sugar form होगा small i कोई sugar synthesize नहीं करता है तो blood group हो जाएगा B Now, अगर किसी में I A और I B दोनों ही alleles साथ में present हो तो ये दोनों ही dominant है ऐसे केस में दोनों ही alleles express हो जाती है और RBC के surface पे A और B दोनों type का sugar form हो जाता है तो resultant blood group उस person का होता है A B और इसी condition को हम कहते हैं codominance यनि अगर हम codominance को define करें तो जब भी हमारे पास heterozygote condition होती है heterozygote यनि दो different alleles साथ में present है और ये दोनों alleles simultaneously यनि एक साथ express हो जाते हैं तो उस condition को हम codominance कहते हैं तो अब हमें समझ में आ गया है कि codominance क्या होता है और human blood group में हमें codominance किस तरह से observe करने को मिलता है अब साथ ही में चलिए हम कुछ और possible genotypes और उनके resultant phenotypes को discuss कर लेते हैं मान लीजे अगर genotype IA, IA है तो RBC के surface पे A type का ही sugar बनेगा और blood group होगा A उसी तरह से अगर genotype IB, IB है तो blood group होगा B और अगर genotype small I, small I होगा तो कोई भी sugar RBC के surface पे form नहीं होगी और उस blood group को हम बोलते हैं O blood group And that is it for this video, नीचे अपना blood group कमेंट करके मुझे बताएं कि आपका blood group क्या है मेरा तो blood group O है, मतलब एकदम recessive, RBC के surface पे कोई sugar नहीं Let's see कि कि किसका blood group co-dominance शो कर रहा कर नहीं And until the next time, stay curious